हेई गाइज वाट्सएप बहु बलेटरिक में आप सबका बहुत-बहुत स्वागात है तो गाइज आज हम पढ़ने वाले हैं वैसे हम तो पढ़ ही रहे थे महानदी अप वहात अंतर के पारे में ठीक है और हमने महानदी के बारे में पहले जाना उसके बाद उसकी साहयक तो अगला सहयक नदी है वो है बुरे नदी ठीक है महानदी की अगला सहयक नदी बुरे नदी इसका उद्गम होता है कुर्बा छेतर से ठीक है बुरे नदी निकलती कहां से है कुर्बा छेतर से और मिलती कहां पर है महानदी में ये मिल जाती है ठीक है इमेज में आप रहट रहा पठारी छेत ठीक, तो वहां से ये मांड़ नदी निकलती है, है न? और ये मिलती कहां पर है, तो चंदरपूर में, महानदी में मिल जाती है, चंदरपूर क्या चंदरहाशनी, ठीक है, आपने गाना सुना होगा, तो चंदरपूर नामा की स्थान पर, जो की जीर चाप जीले में हैं, वहां आके महानदी में मिल जाती है, ठीक है, और यही चंदरपूर पर लातनदी भी आके मिल जाती है, तो इस तरीके से मानदी, महानदी और लातनदी का संगम इस्थल कौन सा है, चंदरपूर, ठीक है, तो फिलाल हम तो मानदी के बारे में जा रहे ठीक है इसके लंबाई कितना है 155 किलोमीटर 30 अच्छा अश्ट्रियुनात्र नदी कितों बता दिए 290 किलोमीटर हस्दियों हमने पढ़ा कितना 176 किलोमीटर महानादी हमने पढ़ लिया कितना है 286 किलोमीटर 36 गड़ में और 875 कूल है ना तो इसको ऐसे करके आप रिवाइस भी करते चलिए तो आपको असानी से याद होता जाएगा उसके बाद तटी सहर देखें तो चंदरपूर शहर बसा हुआ है है ना महानादी के तट में भी है और मांड नदी के तट में भी है ठीक है उसके बाद देखते हैं प्रवाध हो जाएगा सरगुजा, रायगाड, जश्पूर, जांजगीर चांपा इन जिलों में मांड देखें तो कुईराज और कुरकुट ठीक है कुईराज और कुरकुट इसकी सहयक नदी है जैसा कि इमेज में देखिए कुरकुट और कुईराज किसमें मिल रही है मांड नदी में जाके मिल रही है है उसके बाद कुछ विशेश बाते देख लेते हैं मांड नदी के बारे मांड नदी घार्टी में सबसे बड़ा कोईला खदान कहा है रायगड में और मांड नदी में सरभंजा जलप्रपात इस्थित है इन तीनों विश्यश बातों को आओ हम इमेज में देखते हैं तो इमेज में आप देख सकते हैं कि मांड नदी में सरभंजा जलप्रपात है ठ लेकिन कोईले का उत्पादन सबसे जाद कौन से जिले में होता है, ऐसा कुश्या ना है, तो आपको टिक करना है कुर्बा जिले में, ठीक है, तो इस बात को आप याद रखेंगे, चलिए आगे देखते हैं, आगे है लात नदी, लात नदी का उत्गम रधन की पहाड़ी से ह होता है महासमुन से, और ये चंद्रपूर नामक एक जगा है जांजगीर चापा में, जहां पर महा नदी से मिल जाती है, ठीक है, और उपर से अल्डेडी आ रही है मांड नदी, और इस तरीके संग मिस्थलवान जाता है, इसको हमने कई बारा भी बात कर लिया, उसके तो लेलूंगा धसिल, है न, वहां से निकलती है केलो नदी, और मिलती कहां पर है, तो महा नदी में मिल जाती है, महा देव पाले नामक ए स्थान पर, उडिसा में, ठीक है, उडिसा में जाके मिलती है, ठीक है, चटिस गड़ में नहीं मिलती है, याद रखना, उडिसा में जाके मिलती, question पुछ देगा कि इन में से कौन सी नदी 36 गड़ में मतलब महा नदी में नहीं मिलती ठीक है, दो तीन option दे दिया जाएगा जिसमें से एक रहेगा kilo और एक रहेगा हाँ, एक रहेगा kilo ठीक, तो kilo ही answer होगा यदि इब रहा, तो इब भी answer हो जाएगा, ठीक है kilo नहीं रहा, इब रहा, तो इब answer होगा और kilo और इब दुनों है, तो दुनों answer होगा, ठीक है क्योंकि दुनों महा नदी में मिलती है, उडिसा में जाके 36 गड़ में नहीं, clear, चलिए आगे देखते हैं प्राचिन नाम, प्राचिन नाम ऐसा नहीं है, मैंने बाउनाओं में बहकर ये एक लिख दिया था, ठीक 30 स्थल देखें, तो 30 स्थल है राएगाड, ठीक है राएगाड से निकलती है, राएगाड में ही बहती है और राएगाड से निकल की direct उडिसा के महादय पाली नामकिस्थान पर जाके महानादी में मिल जाते है ठीक है तो प्रवाज छेत्र भी इस तरीके से रायगड हुआ है ना विशेश बात जाने तो इसको रायगड की जीवार रिखा कहते है ठीक है रायगड की जीवार रिखा कहते है ठीक है केलो नदी मे किलो बांध भी है जिसे स्वर्गी दिलिप सिंग जुदेव परियुजना भी कह दें अच्छा जब हम महानदी पढ़ रहे थे और महानदी की विशेष्टा जा रहे थे तो उसमें मैंने बताया था कि महानदी में रायगड जिले में 36 गड़ का सबसे बड़ा पूल है या सेतु है ठीक है उस सेतु का नाम आपने कमेंट करके नहीं बताया तो कमेंट करके बताईए ठीक है अब साहयक नदी देख लेते हैं किस की साहयक नदी क्या बोलते हैं, केलो नदि की साहक नदी, ठीक है, कौन सा है, कुलेडगा और राजर, है न, नाम में ही केलो, केलोडगा राजर ऐसा है, ठीक है, तो केलो नदी की साहक नदी है, कुलेडगा और राजर, इमेज में भी आप देख सकते हैं, ठीक है, उसके बाद पढ़ते हैं, इब नदी, इब नदी के बारे में, ठीक है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, इमेज में साइड में लोगों दिख रहा है, है ना, तो इब नदी के बारे में पढ़ते हैं, तो उद्गम कहां से हुआ है, खुर्जा की पहाड़ी से, ठीक है, खुर्जा पहाड़ी, पेंड्रा पाट से हुआ है इब नदी का उदगम और यह कहां पर है यह जशपुर जीले में परता है ठीक है यहां से दो नदी निकलती है है ना खुर्जा की पाड़ी से इब नदी और क्या बोलते हैं एक एक और है जहां से कनहार नदी निकलती है याद नहीं आ रहा है चलो आगे देख लेंगे है ना तो विसरजन कहा होता है इब नदी का वो होता है हिरकुंड के पास संबलपूर नामक इस्थान में महानदी में मिल जाती है ठीक है तो ये निकलती कहां से है जशपूर से पेंड़ा पाट या खुर्जा पाट से और जाके मिल जाती है महानदी में संबलपूर में ठीक है इसके लंबाई की बात करें तो इसके लंबाई है 202 किलो मिटर टोटाल लंबाई ठीक है क्लोटा लंबाई कितना है दो सो दो किलो मीटर लेकिन तीज गड़ में सिर्फ 68 किलो मीटर बहती है ठीक है और बागी का जो लंबाई है वो उडिसा में बहती है जैसे भी 286 किलोमीटर ही 36 गड़ में बहती है बाकी उडिसा में बहती है बिल्कुल वैसे ही ये भी 202 किलोमीटर का लंबा है लेकिन सिर्फ 87 किलोमीटर ही 36 गड़ में बहती है और बाकी उडिसा में बहती है तरटी स्थल की बात करें तो ये जश्पूर क्या बोलते हैं जश्पूर से से कहते हैं जास्पूर के बाद यह वह में चली जाती है ठीक है प्रवाज चेत्र उडा साइक नदी में देखें तो मैं और डोकी है मैं नी and डोकी इसकी साहेक नदी है विशेश बात जाने तो इस नदी में सोने के करणद पाए-जाते हैं जिसे इस्थानी सोंजरिया जन जाती द्वारा संगरहन किया जाता है इप नदी में जो बालू है रेत है मौरंग है उसमें किया पाया जाते है उसमें सोने की कण पाया जाते है छोटे छोटे जिसको वहां आसपस रहने वाले जो सोंजरिया जन जाती है उनके द्वारा कलेक् मलाच कुंडम की पहाड़ी से जो की कांकेर में है है ना मलाच कुंडम की पहाड़ी कांकेर में है और विसर्जन हो जाता है महा नदी में है ना दूध नदी का प्रवाध छेत्र हो है कांकेर कांकेर में से ही निकलती है कांकेर में बहती है और महा नदी में मिल जाती है कांकेर में हैं विश्यश बात जाने हैं तो इसमें मलाज कुंडम जल प्रपात है इमेज में भी आप देख सकते हैं कि मलाज कुंडम से दुध नदी निकल रही है रास्ते में पढ़ जाता है मलाज कुंडम जल प्रपात और आगे चल के वो महा नदी से महा नदी में मिल जाती है ठी विश्यस बात जाने तो धम्थरी जीले में इस नधी पर मडम सिल्ली बांध है जो म front с को और इस माडम सिर्ली बांध को बाबु छोटे लाजसरे वास्ता प्रयूजन भी कहते हैं ठीक है पिछले साल नानी पिछले साल कर पिछले साल इस की बहुशना भुपेश बगेल द्वार की गई थी कि अब माडम सिली को हम क्या कहांगे बाबु छोटे लाज्री वास्तो परियोजना कहांगे ठीक है तो इस बात को भी आप याद रखेंगे इमेज को भी देखते चलिए ताकि आसानी से आपको याद हो जाए उसके बाद द राजिम में आके महानदी में मिल जाती है ठीक है विशरेजन कहां होता है राजिम में और महानदी में ठीक प्राचिन नाम इसका है पलासनी पैरी नदी का प्राचिन नम क्या है पलासनी और इसकी लंबाई है 90 किलोमीटर ठीक है पैरी नदी का लंबाई कितना है 90 किलोमीट प्रवाचेत्र क्या है तो प्रवाचेत्र है गरिया बंद है ना साहयक नदी है सुंधूर जो सुंधूर है वो पैरी की साहयक नदी है और पैरी में मिलने के बाद इन दोनों की संयुक्त धारा जाके महा नदी में मिलती है राजिम के पास ठीक है उसके बाद विशेश बात ज योजना है क्लियर पहरी नदी के तट में सिर्किट्टी आश्रम के निकट बंदर गहा प्राप्त हुए है ठीक है तो इस बात को भी आप याद रखेंगे क्लियर उसके बाद आगे देखते हैं सोंधूर नदी तो सोंधूर नदी का उद्गम हुए है नरियर पानी से इसके भ प्रीशा में बढ़ता है ठीक है इन दोनों बातों को याद रखेंगे और विशर्जन कहां होता है तो पहरी नदी में मिल जाता है क्योंकि पहरी नदी की यह सायक नदी है और यह दोनों नदी आपास में मिलके फिर राजिम नाम की स्थान पे महानदी में मिल जाती है ठीक प्राचिन नाम है इसकी सुंद्रा भूति जैसे पेरी का प्राचिन नाम पलासनी इसका प्राचिन नाम सुंद्रा भूति ठीक है विशेश बात जाने तो इसमें सुंधूर परियोजना है जैसा की इमेज में आप देखें सुंधूर नदी में सुंधूर परियोजना है ठीक ह उसके बाद आगे देखते हैं सुखा नदी ठीक है कौनसी नदी सुखा नदी तो सुखा नदी का उदर्गम कहां से हुआ है तो वो हुआ है महा समून है जो की महासमून में भी है मतलब महासमून में ही है ना तो यूँए हो गया सुखा नधी की बात आगे देखते हैं जोक नधी तो जोक नधी का उद्गं हुआ है इसके भी दो सोर्स है एक है गौरागाड की पहाड़ी महा समुद और एक सुनबेरा की पहाड़ी उडिसा ठीक है तो इन बातों को ध्यान में रखेंगे option के recording टिक करेंगे विसरजान ये कहाँ पर मिलते है तो शिवरी नरायन में किस से महा नदी से जहाँ पर ओल्रेडी शिवनाथ आके मिलती है तो इन तीनों नदी के संगम इस्थल को क्या बोलते है शिवरी नरायन ठीक है जोग नदी के लंबाई है 90 किलोमीटर clear जोग नदी के लंबाई कितनी है 90 किलोमीटर 30 स्थल पर है गिरोधपूरी जो बाबगुरु घासी दास की जन में स्थली है यह जोग नदी के तड़ पर ही बसा हुआ है ठीक प्रवाध चेतर की बात करें तो महा समूंद बलोदा बजार यह है जोग नदी का प्रवाध चेतर ठीक है उसके बाद विशेश बात जानिए कि महा समूंद जिला में जोग नदी पर जोग पर योजना निर्मित है ठीक है महा नदी में सोरी सोरी महा समूंद में जोग नदी पर जोग पर योजना निर्मित है ठीक है इमेज में आप देखते चलिए उसके बाद आगे देखते हैं तेल नदी ठीक है कौन सा नदी तेल नदी तो तेल नदी का उदकम हुआ है देभोग छेतर से जो की गरिया बंद में है और ये मिल जाता है उडिसा में मिलता है महा नदी में ठीक है का मिलता है उडिसा में तो गाइस इस तरीके से हमने क्या है म सहयक नदियों के बारे में पढ़ लिया ठीक है महा नदि के सारे सहयक नदियों के बारे में पढ़ लिया लेकिन महा नदि की सबसे बड़ी सहयक नदि कौन सी है शिवनाथ नदि शिवनाथ नदि भी अपने आप में बहुत बड़ी नदि है और छोटी छोटी नदियां आके उसमें आके मिलती है ठीक है तो अगले वीडियो में हम क्या देखेंगे सिवनाथ नदी की सहायक नदी के बारे में देखेंगे ठीक है एक छोटा सा ये इमेज देख लीजिए इसको याद कर लीजिए नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे इसके बारे में चर्चा करेंगे तेंक्यू